आज जैसे India VIX थोड़ा थोड़ा नीचे आने लगा है तो बाजार के अंदर रंगत देखने को मिल रही है। आज इंट्राडे लो से मार्केट की आई है Recovery. निफ्टी आ चुका है हर निशान में, आपको बहुत बधाई। आज सुबह गिरावट के साथ खुले थे, पहली बार ऐसा मौका है जब हम रिवर्स ट्रेड में काम कर रहे हैं। हम खुले कमज़ोर और ऊपर आए, इससे पहले हम खुलते ऊपर थे और नीचे जाते थे, तो आज पहली बार ऐसा मौका मिल रहा है। और सुबह सुबह हमने ना केवल अपनी रिसर्च टीम, पीसीआर टीम सबको बात बताई थी कि आज मार्केट के अंदर आज VIX पे नज़र रखो, VIX अगर नहीं बढ़ेगा और थोड़ा गिर जाए तो फिर आप देखो बाज़ार Recovery करेगा, और देखते देखते Recovery आई है। बैंक निफ्टी में सिचुएशन ऐसी नहीं है, आप देखोगे ये अब आ गया, अब आप देखोगे बैंक निफ्टी में बड़ी ये सिचुएशन नहीं है। वजह थोड़ा बैंकिंग काउंटर्स को और मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि इसके साथ आज रिलायंस का वेटेज काम कर रहा है, सवा परसेंट निफ्टी के साथ रिलायंस का वेटेज है, इसलिए ये आज थोड़ा एक्स्ट्रॉर्डनरी ऊपर है। बल्कि बैंक निफ्टी का कोई भी कंपोनेंट आप देखोगे वो पार्टिसिपेट नहीं कर रहा। एक और चीज़, ये रिलायंस आपको दिखा, एक और चीज़ दिखाओ आप, आईटी इंडेक्स दिखाओ एक बार आप, आईटी इंडेक्स, निफ्टी का आईटी इंडेक्स, आईटी इंडेक्स में कुछ ज़्यादा गिरावट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो आप देखोगे आईटी इंडेक्स भी धीरे धीरे करके निचले स्तर से रिकवर कर रहा है। जब जब आईटी, रिलायंस और इस तरह का और कुछ कॉम्बिनेशन सिस्टम में आएंगे ना तो बैंक नहीं चलेगा। ये वेटेज का है, ये स्ट्रक्चरिंग का पॉइंट है। अगर आप बहुत सालों तक मार्केट को देखेंगे ना तो आप ये बात समझेंगे जो बात मैं कहना जा रहा हूँ। तो ये है, तो आईटी के अगर वेटेज है तब तक मेरे पास सेकंड लेग में जाएगा बैंकिंग। एक और चीज़ आपको दिखाता हूँ मैं जरा, मिड कैप और स्मॉल कैप का इंडाइसिस भी दिखाइए और साथ ही एडवांस डिक्लाइन रेशियो भी दिखाइए, एफ एंड ओ वाली जो मैंने आपको सुबह सुबह नोटिस करवाई थी। मैं सारी चीज़ें इसलिए नहीं दिखा रहा कि आपको तेज़ी के लिए तैयार होना है, मैं सारी चीज़ें इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरा आज निजी तौर पर डाटा के बेसिस पर ये मानना है कि आज बॉटम बनाने का दिन होगा, आज बाज़ार रोकेगा, चलेगा नहीं चलेगा मेरे पास डाउट है। अब आप देखो वन इस टू थ्री की रेशियो में हम काम कर रहे हैं, छियालीस शेयर सिर्फ डिक्लाइन में है, एक सौ तैंतीस शेयरों के पास बढ़ता है, सुबह वन इस टू टू में थे। तो ये मेरे बड़े काम का होता है एफ एंड ओ डाटा, तो मैं इसमें थोड़ा गेस लेता हूँ और मेरे को आइडिया मिलता है। और भी बहुत सारी चीज़ें, एक चीज़ चलो मैं आपको अपने सॉफ्टवेयर से भी बताता हूँ जिसको मैं फॉलो करता रहता हूँ, और इसी सॉफ्टवेयर के बेसिस पर एक छोटा सा आंकड़ा आपको बताता हूँ। मैं निफ्टी का अभी का अपडेट बता रहा हूँ, हाँ बारह बजे का ऑप्शन चेन के हिसाब से 139 लोग, मैं लोग बोल रहा हूँ, 139 लोग बाज़ार को नीचे गिराना चाहते हैं, 184 लोग बाज़ार को ऊपर बढ़ाना चाहते हैं। 12 बजे पहली बार सिग्नल आ रहा है पीसीआर का, पुट कॉल रेशियो का और वी वैम्प का, वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस का, कि दोनों में हल्की हल्की बाइंग हुई है। ये 12 बजे, ये हर 15 मिनट के गैप पे आता है मेरे पास, तो मैं उसी बेसिस पर आपको बता रहा हूँ। मेरे पास अभी सिग्नल इसका आया है, कोई बड़ी बात नहीं कि सेकंड हाफ पुल बैक का हो जाए, बट कितना फास्ट होगा ये बहुत हद तक VIX के ऊपर डिपेंड करता है। VIX में फॉल आना बहुत ज़रूरी है, जब तक फियर कम नहीं होगा बाज़ार के अंदर कवरिंग आएगी नहीं।
अवनी भट्ट आज के हमारे मेहमान हैं, उनसे हम गाइडेंस लेंगे, समझेंगे कि क्या करना चाहिए और उनसे हम कुछ ट्रेड भी लेंगे, उनके ऑप्शंस के ट्रेड भी है। मैं आज उनको सुबह याद भी कर रहा था उनकी एसबीआई की कवर्ड कॉल के लिए। मैम आपने बुलिश कॉल हमको एक दी थी कल, बुल बुल स्प्रेड था एक्चुअली में, आपने बताया था एट द मनी एसबीआई की कॉल पकड़ना और ऊपर जाके 30-40 रुपए के ऊपर की कॉल बेचने के लिए कहा था। एक तो मेरे को उसका अपडेट भी दे देना, ठीक है मैम। और साथ ही मैं अभी आपके पास आ रहा हूँ, निफ्टी और बैंक निफ्टी के व्यू पॉइंट लूंगा, लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट कार्ड दिखाते हैं। प्रशांत सावंत कल के हमारे मेहमान थे, उनका रिपोर्ट कार्ड आपके स्क्रीन पर आएगा। अगर आप चला करीब तीन परसेंट का गेन वहां से आपको मिला होगा। एच पी सी एल ढाई परसेंट, I T C एक परसेंट, तीन और दो पाँच और एक छः, साढ़े छः परसेंट का गेन है। तीन शेयर उनके चल गए, आपको काम आ गया। कल हमने पाँच या पाँच ही share max to max discuss किए थे जितना मेरे को याद है, तो उसमें से तीन शेयर का रिपोर्ट कार्ड हमने आपके सामने, मान लो दो चले नहीं, दो का स्टॉप लग गया, बड़ा जैसे भी है, तीन और दो पाँच तो साढ़े छः परसेंट है, फिफ्टी परसेंट करोगे तीन परसेंट और फिफ्टी करोगे तो डेढ़ परसेंट है। तो आपको जो प्रॉफिट डेली बेसिस पे चाहिए होता है वो हम डेली बेसिस पे प्रॉफिट आपके सामने रख देते हैं। मैं फिर से बोलता हूँ, इस शो को अगर आप रिगरसली फॉलो करते हैं, किसी भी मेहमान को फॉलो करते हैं, मैं एग्जाम्पल के लिए अपना बताता हूँ, मान लो मैंने प्रशांत सावंत को फॉलो किया तो हर मंगलवार मैं उनको फॉलो करता हूँ, आते हैं। बुधवार को जे एम फाइनेंशियल्स का होता है, कभी राहुल जी आते हैं, कभी अवनी भट्ट आती है हमारे सामने, है ना। तो इन दोनों आप इन दोनों को फॉलो करते हो तो आप इनके कॉल्स को पकड़ लो। आपको लग रहा नहीं आपके सारे गेस्ट अच्छे सर, हम तो डेली फॉलो करते हैं, तो फिर आप एक काम करो, सोमवार भी करो, मंगलवार भी करो, बुधवार भी करो, हर गेस्ट के उसके स्टॉप लॉसेस टारगेट के हिसाब से छोटा छोटे पोर्टफोलियोज बना लो, आप डेली बेसिस पर कमा के निकलोगे शो से, तो मैं गारंटी से बोल सकता हूँ। ठीक जी, आगे बढ़ें। अब हम जरा आते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी पर क्या करना चाहिए। अवनी भट्ट की रिकमेंडेशन आपकी स्क्रीन पर आएंगी, आप उसको नोटिस कीजिएगा। अवनी, आज मार्केट में पहली बार स्क्रीन देख के ऐसा लग रहा है, हालांकि डाटा उतना भी कन्विंसिंग नहीं आ रहा है जितना कन्विंसिंग होना चाहिए इस तरह के फॉल के बाद। अभी एब्सेंट है वो कन्विंस, कन्विक्शन, बट फिर भी पहली बार ऐसा लग रहा है कि बाजार आज ना थोड़ा फाइट करने के मूड में है कि भाई मैं और नहीं गिरूंगा, मेरे को आप और नहीं गिरा सकते हो। ये जो फीलिंग है ना आज मार्केट की, ये मेरे बहुत काम की है। आप मेरे को बताइए कि पुल बैक स्ट्रांग होगा, वीक होगा या होगा भी नहीं?
तो आपकी बात से मैं पार्शली सहमत हूँ। ये व्यू मेरा भी है कि निफ्टी में जो है डेटा काफी स्ट्रांग है। जो बाईस दो सौ बीस का एक बहुत स्ट्रांग सपोर्ट है, जब तक उसके नीचे बंद नहीं देता है, या अगर इंट्राडे मूवमेंट देख रहे हैं तो बाईस एक सौ चालीस के नीचे जब तक नहीं चलता है तब तक ये जो पॉजिटिव स्ट्रक्चर रहेगा यहाँ पे, यहाँ से रिकवरी की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। लेकिन वो जो रिकवरी होगी वो एक डेड कैट बाउंस हो सकता है। ऊपर बाईस चार सौ पचास से लेके बाईस पाँच सौ पे रेजिस्टेंस है। तो निफ्टी में तो व्यू यहाँ से रिकवरी का है, पॉजिटिव है और हमने क्लाइंट्स को ये रिकमेंडेशन भी दी है, कवर्ड कॉल की रिकमेंडेशन दी है निफ्टी में। बट व्यू बैंक निफ्टी के लिए थोड़ा सा uh, अभी कॉन्फिडेंस नहीं दे रहा है। बैंक निफ्टी का डेटा जो है वो काफी खराब हो चुका है। Uh, कल वीकली सपोर्ट के नीचे बैंक निफ्टी ने बंद दे दिया था, तो यहाँ से uh, कोई भी अगर पुल बैक आती है बैंक निफ्टी में तो मेरे हिसाब से वो फिर से uh, उसमें बिकवाली हो जाएगी। uh, और वैसे अभी तक पुल बैक आया भी नहीं है, बैंक निफ्टी थोड़ा सा कमजोर ही नजर आ रहा है। एंड मेन जो कल्प्रिट है वो प्राइवेट बैंकिंग सेक्टर है। पीएसयूज में अभी भी uh, काफी uh, आज तो तेजी दिख रही है और थोड़ा डेटा स्ट्रॉन्ग हो चुका है पीएसयू बैंक्स का, ऑलरेडी बहुत करेक्ट हो चुके हैं। तो बैंकिंग के लिए अभी यहाँ से अगर 48 के नीचे अगर बंद हो जाता है तो फिर हमें अगले आने वाले एक या दो दिन के अंदर नीचे 47,600 और 47,300 के लेवल्स दिखाई पड़ेंगे। और अगर 48,000 के ऊपर टिक जाता है तो एक पुल बैक होगा, लेकिन वो 48,600 तक सीमित रहेगा। एंड ऊपर के तरफ 49 जब तक क्रॉस नहीं करता है तब तक बैंक निफ्टी में स्टेबिलिटी आना थोड़ा मुश्किल है। सो व्यू अभी बायस जो है वो निफ्टी के तरफ होगा एंड बैंक निफ्टी को थोड़ा सा हम और देखेंगे, डेटा थोड़ा और कॉन्फिडेंस देखा, उसके बाद हम इसमें बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं।
ठीक है, तो कुल फिलहाल बैंक निफ्टी पे तो वेट एंड वॉच है, बट निफ्टी पे आपका कॉन्फिडेंस हाई है। आप ये कह रहे हैं कि निफ्टी 200 सवा दो सौ का जो बेस बनाए हुए हैं, यानी कि आज का इंट्राडे लो भी आप काउंट कर लो, चलो आज का इंट्राडे लो ही आप समझ लो, तो इंट्राडे लो आज का जो बना हुआ है आप उसको भी बना के रखोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। और 450 आपका टारगेट है, हमारा भी ये मानना है 450 से 500, इसलिए जिन्होंने शॉर्ट किया उनको भी हमने स्टॉप लॉस दिया था अवनी आज 450 का, कि एक बार 450 पार हो जाने पर ना फिर और चल जाएगा बाजार। तो फिलहाल मेरा भी ये मानना है कि 450 तक ईजिली आ जाना चाहिए। देखिए पुल बैक है, पुल बैक को पुल बैक के हिसाब से खेलना चाहिए, लेकिन मेरा फिर भी मानना है कि India VIX जैसे जैसे टूटेगा ना आपका कॉन्फिडेंस का लेवल बढ़ेगा। ये स्पीड से नहीं टूट रहा इसलिए धीरे धीरे चल रहा है। India VIX नीचे लाओ आप, India VIX को कम से कम दो पॉइंट नीचे ले आओ। देखो अब आ गया है लाल निशान में India VIX. मैं सुबह से ही इस चीज़ पे मेरी सबसे ज़्यादा नज़र है, अगर नहीं है तो आप, आप, आप मेरा सुबह का वीडियो उठा के देखिए, हमने ये बात बोली है कि जैसे ही India VIX नीचे आएगा ना आपका बाज़ार ठीक होना दिखेगा। और अब आप देखो निफ्टी फ्यूचर छियासठ पॉइंट, निफ्टी खुद 25 पॉइंट ऊपर आके अभी हम बाईस तीन सौ के ऊपर काम कर रहे हैं, जहाँ की कल की क्लोजिंग थी उसके ऊपर आके काम कर रहे हैं। तो आज का जितना गैप डाउन था वो हमने सब साफ कर दिया और कल की क्लोजिंग के ऊपर भी आ गए।
ठीक जी, तो ये पॉइंट बस मेरे को आपको नोटिस कराना था एंड आई होप कि आपको अच्छा पैसा बन रहा होगा। सुबह हमने आपको बाईस दो सौ वाली कॉल भी नोटिस करवाई थी, 240 वाली, अब वो करीब 300 भी हो चुकी है। आगे बढ़ें, अवनी भट्ट शेयर्स की तरफ आ जाएं, ताज़ा खरीदारी वाले शेयर्स आपकी स्क्रीन पर आएंगे। अवनी, एक तो गेल है और दूसरा चंबल फर्टिलाइज़र है, दोनों को जरा एक बार चेक कर लो, दोनों पे आपका ट्रेड है क्या? चंबल फर्टिलाइज़र और गेल।
जी, गेल पे मैं यहाँ पे बाइंग की सलाह दूंगी। कल का जो लो था वो ब्रेक नहीं हुआ है और कल का हाई ऑलरेडी ये निकल चुका है। हम फ्यूचर्स में भी इसमें ओपन इंटरेस्ट एडिशन देख रहे हैं, करीबन चार परसेंट के आसपास हो चुका है सुबह से। तो गेल में हम खरीदारी कर सकते हैं और इसका जो 50 दिन का मूविंग एवरेज है डेली चार्ट्स पे वो आता है 191 पे, तो 191 का स्टॉप लॉस लगा के ऊपर के तरफ इसका टारगेट रहेगा 212 से 215 तक का। तो इसमें या इस करंट लेवल से रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा है, तो गेल में हम खरीदारी करके चल सकते हैं। chambal fertiliser इसमें थोड़ा सा वेट करेंगे। कल का हाई जो है वो चार सौ दो रुपए नब्बे पैसे का है, तो 403 के ऊपर, तो इसमें एक कंडीशनल बाय रखेंगे। 403 के ऊपर अगर ये स्टॉक निकल पाता है आज तो इसमें खरीदारी कर सकते हैं डेज लो के स्टॉप लॉस के साथ, और ऊपर के तरफ इसका टारगेट रहेगा 432 का।
ठीक है, डन। तो दोनों पे आपको ट्रेड मिल गया है, गेल पे और चंबल फर्टिलाइज़र पे। कैसे कैसे ट्रेड करना है अभी छपा हुआ आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा, आप नोटिस करते जाइएगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, सेलेक्टिव रहिए। अभी भी बाज़ार कोशिश कर रहा है आज फाइट करने की, ठीक करने की, धीरे धीरे कॉन्फिडेंस आएगा, फिर आपको शेयर भी अच्छे मिलेंगे, मोमेंटम भी मिलेगा। इस बार थोड़ा मोमेंटम भी लूज़ हुआ पड़ा है, ठीक है, क्योंकि कन्विक्शन नहीं है ना। आप शेयर ढूंढते हो बाय का, मार्केट चलने नहीं देगा आपको, तो कैसे आप चला है। हाँ, इंडिविजुअल स्ट्रेंथ हो शेयर के अंदर वो एक अलग बात है, लेकिन नहीं तो अगर वो बाज़ार का अधीन है, यानी कि बाज़ार के साथ ही चलता फिरता है, तो फिर तो मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। तो ये लेवल्स हैं जिसमें कंडीशन लगी हुई है 403 वाली, इसके ऊपर आके टिक जाए तो फिर 432 तक जाएगा, तीन पचासी का स्टॉप लॉस है, थोड़ा स्विंग ट्रेड के हिसाब से दिया गया स्टॉप और टारगेट है, नोटिस करके चलिएगा आप। ठीक जी, इससे पहले वाला ट्रेड भी, गेल भी आपकी स्क्रीन पर है। शॉर्ट कवरिंग के दो शेयर हैं, आ, एक तो गुजरात गैस है अवनी और दूसरा है टाटा कम्युनिकेशन। इन दोनों शेयर्स को आप चेक कर लो प्लीज़।
जी, गुजरात गैस में शॉर्ट कवरिंग जरूर हमें दिखाई पड़ रही है, बट जो मोमेंटम पिकअप होना चाहिए वो ज्यादा नजर नहीं आ रहा है। इसमें मेरे हिसाब से ये ऊपर अराउंड 564 के आसपास अटक सकता है, जबकि अगर यहाँ से हम खरीदारी करते हैं तो इसका स्टॉप लॉस बनता है नीचे 527 का। तो रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से देखें तो ये बहुत अच्छा तो नहीं है, करीबन ऑलमोस्ट वन इज टू वन का रिस्क रिवॉर्ड है। तो one is to one risk reward के साथ अगर आप इंटरेस्टेड हो ट्रेड करने में तो कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा कन्विक्शन बाय नहीं है इसमें। और दूसरा कौन सा बताया आपने?
ठीक है, टाटा कम्युनिकेशन।
जी, टाटा कम्युनिकेशन व्यू बिल्कुल पॉजिटिव है। इनफैक्ट बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट ट्रेड है ये, तो टाटा कम्युनिकेशन में हम खरीदारी कर सकते हैं। ये हमने आज क्लाइंट्स को भी रेकमेंड किया है। अगर आप इसको देखें तो पिछले दो हफ्ते से ऑलमोस्ट 22 अप्रैल से लेकर के एक जो रेंज है नीचे कंसोलिडेट काफी अच्छा हुआ है। नीचे 1715 1720 के लेवल पे सपोर्ट ले लेता है ये स्टॉक और वहां से फिर उछाल आती है। और आज जो है इसने ऊपर की तरफ एक शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज इसके ऊपर मूव दिखा दिया है और मेरे हिसाब से ये और ऊपर चलना चाहिए। इसका जो टारगेट आ रहा है ऊपर के तरफ ऑलमोस्ट ये 1935 तक चलना चाहिए, पोजिशनल टारगेट रहेगा। अगर स्विंग ट्रेड के हिसाब से भी देखें तो भी ये 1830 का टारगेट आ रहा है, तो इसमें हम खरीदारी करके चलेंगे और नीचे इसका स्टॉप लॉस रहेगा 1710 का।
1710 का एक स्टॉप लॉस है। कॉन्फिडेंस आपका ज़्यादा है, ट्रेडिंग कॉल्स में तक है आपकी ये कॉल। और इस बीच हमने नीचे एक ब्रेकिंग चलाई है कि बाजार दिन के ऊपरी स्तरों पर आ गया है। अवनी जैसे आप आए मार्केट के अंदर बढ़त भी आई है। देखो India VIX का अभी भी मैं बोलूँगा कि अभी गिरा नहीं है, मेरे को अभी और दम चाहिए। ये जो मार्केट आ रहा है ना, रिकवर कर रहा है, ये इसकी थोड़ी सी मजबूरी जैसा समझ लो आप कि थोड़ी शर्म कर रहा है, थोड़ी मजबूरी कर रहा है कि चलो भाई ठीक है। लेकिन आज तीन चीज़ें अच्छी हुई हैं। पहला, India VIX बढ़ने से रुका है। दूसरा पॉइंट, तीसरे चरण की वोटिंग कंप्लीट हुई है, उसमें वोटिंग परसेंटेज ज़्यादा नहीं नीचे डिप हुआ। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आज हम पहली बार रिवर्सल कर रहे हैं, खुलते ऊपर हैं और फिर नीचे नीचे आज खुले ऊपर गए हैं। आज ये तीसरा कई दिनों बाद हुआ है। चौथी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे को मार्केट में नोटिस हो रही है वो ये हो रही है कि आ, यहाँ पर आके थोड़ा सा बेस सा बन गया है। आप ओवरसोल्ड भी हो गए थे तो यहाँ पे आके एक छोटा सा पुल बैक आपको और मिल रहा है और रिलायंस की लीडरशिप सामने आई है। बड़ा शेयर चाहिए होता है बड़ी गिरावट के बाद रोकने के लिए, और रिलायंस से बड़ा शेयर कहाँ से ढूंढ के लाओगे? फिर भी फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि आप इस चीज़ का ध्यान रखना, ये एक पुल बैक ट्रेड है, इसकी भी एक मर्यादा और एक, एक, एक लिमिट है। उस तक के बाद फिर इसको नई ऊर्जा की ज़रूरत है। वो नई ऊर्जा बैंक निफ्टी हमको दे नहीं रहा। आप ट्रस्ट में बैंक निफ्टी को आज सिर्फ हरे निशान में ले आओ आप, या कल के लो से ऊपर खड़ा कर दो आप, हाई से, मतलब कल का जो क्लोजिंग है उसके ऊपर खड़ा कर दो, फिर आपको दिखाता है बैंक निफ्टी आज वीकली एक्सपायरी का दिन है, शॉर्ट कवरिंग किसे कहते हैं। आज आपको चार रुपये वाली कॉल, दस रुपये वाली कॉल अगर चालीस रुपये ना कर दे आप मेरा नाम बदल दीजिएगा। लेकिन बैंक निफ्टी के अंदर ताकत चाहिए। आज डे निफ्टी का है वो थोड़ा स्वैपिंग में गलत है, आज एक्चुअली में मोमेंटम बैंक निफ्टी के अंदर विजिबल नहीं हो रहा, जिसकी बहुत सख्त ज़रूरत है।
ठीक है, कोई बात नहीं, हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। ऑलरेडी हमने सारे शेयर्स आपके सामने तेज़ी के दिखा दिए हैं। गुजरात गैस को हम ड्रॉप मार रहे हैं, कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट है नहीं। टाटा कम्युनिकेशन शेयर आपके पास आ चुका है, गेल अवनी ने आपको दे दिया है। चंबल फर्टिलाइजर चार तीन के ऊपर की क्लोजिंग के साथ आपको दिया है कि मिल जाए। निफ्टी पे और बैंक निफ्टी पे उनका मानना है कि साढ़े चार सौ तक का पुल बैक आ सकता है अगर हम आज के लोज को प्रोटेक्ट करके रखते हैं तो। ठीक है, ये मोटा मोटी व्यू पॉइंट हमने आपके सामने ओके बढ़त है निफ्टी के अंदर। बैंक निफ्टी थोड़ी जद्दोजहद कर रहा है, आपको पता है प्रॉब्लम बैंक निफ्टी की थोड़ी ज़्यादा है, ये कॉन्फिडेंस नहीं आने दे रहा बस, अदरवाइज वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाज़ार आज हिम्मत करके जो फाइट करने की उसकी आदत है वो आज वो रियल टर्म में दिखा रहा है। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि सेकेंड हाफ में बैंक निफ्टी भी पार्टिसिपेट करेगा, ये मेरा एक्सपेक्टेशन है, मेरे को भी पता नहीं, बट हाँ निफ्टी पे मेरा कॉन्फिडेंस था, इसलिए हमने निफ्टी खुल के बोल रहे थे सुबह से ही कि आज आप 20 परसेंट पोजीशन ज़रूर लो और बैंक निफ्टी भी आज एक अटैम्प्ट लेने की कोशिश कर सकता है। लेट्स सी, देखते हैं क्या होता है, लेकिन अभी तक का जो मूवमेंट है वो 50 पॉइंट निफ्टी को ऊपर लेके आ गया है और अभी हम साढ़े तीन सौ के आसपास आके ट्रेड कर रहे हैं। आगे बढ़े, अब जरा कुछ मंदी वाले शेयर्स चेक करवा लें अवनी भट्ट से। अवनी भट्ट, ताज़ा बिकवाली वाले शेयर्स आपके स्क्रीन पर आ रहे हैं। भारत फोर्ज है और एम एंड एम फाइनेंशियल है, दो ऐसे शेयर्स हैं जहां पर आज फ्रेश शॉर्टिंग हुई है। एक बार जरा अवनी दोनों चेक कर लो आप, कहीं कुछ दम है तो बताओ फिर।
जी मेरे हिसाब से तो भारत फोर्ज ऑलमोस्ट जो इसका 50 डे मूविंग एवरेज है 1196 और वो सेम लेवल उसका वीकली सपोर्ट भी बन रहा है करीबन 1191 के आसपास। तो जब तक वहां तक नहीं आता है तब तक मेरे हिसाब से कोई ट्रेड नहीं बनता है, बिकवाली भी नहीं बनती है यहाँ पे, क्योंकि अब थोड़ा सा डाउन साइड बाकी है, बहुत ज्यादा नहीं है। तो इसको कंप्लीटली अवॉइड करेंगे, वेट करेंगे नीचे 1995 के रेंज तक आए तो वहां पे हम ट्रेड देख सकते हैं।
ठीक है, डन। तो भारत फोर्ज आपका वर्ड है। एम एंड एम फाइनेंशियल में कोई ट्रेड? M and M finance?
Ji M N M finance भी अवॉइड रखेंगे, इसमें भी फिलहाल कोई ट्रेड नहीं बन रहा है, बट इसके बदले मतलब इसके बदले हम लोग मुथूट फाइनेंस में थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं। फिलहाल एम एन एम फाइनेंस में भी कोई ट्रेड नहीं रहेगा।
तो मुथूट फाइनेंस का बता दो आपका जो ट्रेड है शॉर्टिंग का या लॉन्ग का, व्हाटएवर जैसे भी आप बताना चाहते हो उसमें।
जी लॉन्ग का ट्रेड रहेगा मुथूट फाइनेंस में, एक अच्छा सपोर्ट बेस बन चुका है और कल इतनी गिरावट के बाद भी मुथूट फाइनेंस के स्टॉक में हमें ओपन इंटरेस्ट एडिशन दिखा था लॉन्ग साइड पे और स्टॉक पॉजिटिव बंद हुआ था, बहुत ज्यादा नहीं बट जो क्लोजिंग थी वो पॉजिटिव साइड पे थी और आज भी एक अच्छी उछाल दिखा रहा है। तो मुथूट फाइनेंस में ऊपर की तरफ 1755 तक चलने की उम्मीद है और इसका जो स्टॉप लॉस लगाना है वो है सोलह सौ बावन का। तो बहुत अच्छा रिस्क रिवॉर्ड बैठ रहा है यहाँ से, सोलह सौ बावन का स्टॉप लॉस रहेगा और 1755 का टारगेट रहेगा।
ठीक है, डन। तो मुथूट पे भी आपको रिकमेंडेशन यहाँ पे मिल चुकी है। हालांकि हमने पूछे दो शेयर थे, भारत फोर्ज और एम एंड एम फाइनेंशियल, दोनों शेयर्स अवॉइड की कैटेगरी में चले गए। मुथूट उसके अगेंस्ट में पॉजिटिव ट्रेड आपको मिल गया, तो आपके पास चार सौदे, तीन सौदे इनफैक्ट हो गए। चार पहले थे, उसमें से एक ड्रॉप हुआ था, तो उसकी जगह पे एक मुथूट आपको और ले लीजिए। अवनी भट्ट, आपने जरा ट्रेडिंग कॉल्स अपनी दे दीजिए, उसके बाद समय बचेगा तो फिर और आगे पूछेंगे।
पहला, मेरा पहला स्टॉक रहेगा टाटा कंज्यूमर। तो टाटा कंज्यूमर में भी हमने कल देखा कि इतनी जो बिकवाली वाली मार्केट थी उसमें टाटा कंज्यूमर एक परफॉर्मेंस ठीक ठाक था, पॉजिटिव रहा था, क्लोजिंग भी पॉजिटिव और तीन परसेंट का long future open interest addition भी दिखाई पड़ा था। इसमें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट भी ग्यारह सौ के पुट में है, तो बिल्कुल सपोर्ट के नजदीक है। और ऊपर की तरफ ग्यारह सौ से लेके ग्यारह सौ पचास तक के सारे जो कॉल्स है उनमें जो कॉल राइटिंग <clears throat> पोजीशंस है उनमें अनवाइंडिंग दिखाई पड़ रहा है आज के दिन में। <clears throat> तो इसमें हम बाइंग ट्रेड बना सकते हैं। ये अभी थोड़ा सा चल चुका है, ग्यारह सौ पंद्रह हो चुका है। अगर ग्यारह सौ दस तक का डिप मिलता है तो वहां पे हम और ऐड कर सकते हैं। ऊपर की तरफ इसका टारगेट, दो टारगेट रहेंगे, ग्यारह सौ पचपन और ग्यारह सौ पैंसठ का, और नीचे एक हजार वन जीरो सेवन फाइव का हम स्टॉप लॉस लगा के चलेंगे।
ठीक है अवनी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. आज आपके ट्रेड हमने नोटिस करवा लिए हैं। एक तो आपने ऑलरेडी हमको पहले ही दे दिया मुथूट फाइनेंस, इसके अलावा आप ये टाटा कंज्यूमर्स कह रहे हैं, एसबीआई कह रहे हैं, आपने कुछ तेज़ी के सौदे और दिए हैं। आपके आज के ट्रेडिंग के स्टॉक्स तेज़ी के देखने के बाद, इंडेक्स का व्यू लेने के बाद, मंदी के शेयर ज़्यादा आपको दिख नहीं रहे, हमें थोड़ा गेस कर सकते हैं कि हाँ बाज़ार के अंदर थोड़ा और पुल बैक आ सकता है। तो सेकंड हाफ का इंतज़ार कीजिए। मेरा ऐसा मानना है कि सेकंड हाफ में अगर बैंक निफ्टी पार्टिसिपेट कर जाए तो फिर आज के जो बॉटम है वो नियर बाय टर्म्स के बॉटम भी बन सकते हैं। ठीक जी, तो ये नोटिस करने वाले आज के शेयर्स थे। अवनी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, समय निकालने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. फिलहाल इस कार्यक्रम से इतना ही, नमस्कार।